Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को प्रकाश संश्लेषण या photosynthesis के बारे में बताएंगे, जिसके अंतर्गत प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा, प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि तथा प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा समझ लेते हैं। सूर्य के प्रकाश में पौधों के हरे भागों में उपस्थित पर्णहरिम या क्लोरोफिल की सहायता से कार्बन डाइऑक्साइड और जल के संयोग से ग्लूकोज आदि बनाने की क्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। अथवा इस परिभाषा को सरल भाषा में समझें तो हरे पौधे पर्णहरिम तथा प्रकाश की उपस्थिति में जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड से भोजन अथवा कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और इस क्रिया में ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है। तो भोजन निर्माण की इस प्रक्रिया को ही प्रकाश संश्लेषण या photosynthesis कहा जाता है। मतलब ये कि पौधे H2O व CO2 जैसे सरल पदार्थों से जटिल कार्बनिक पदार्थों का संश्लेषण करते हैं, जो प्रकाश तथा पर्णहरिम की उपस्थिति में होती है। इसे ही प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। तो अब आपको परिभाषा अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। चलिए अब प्रकाश संश्लेषण की रिएक्शन को देख लेते हैं। तो इसमें six C O two plus twelve H two O अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलकर सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में तथा क्लोरोफिल भी उपस्थित हो ग्लूकोज का निर्माण किया C six H twelve O six plus six O two यानी ऑक्सीजन गैस निकली और सिक्स एच टू ओ। इस प्रकार से ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया की रिएक्शन हो जाएगी। चलिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया विधि को समझ लेते हैं, अर्थात mechanism of photosynthesis को समझ लेते हैं। प्रकाश संश्लेषण एक जटिल ऊष्माशोषी उपचयी क्रिया है जो दो चरणों में संपन्न होती है। पहला प्रकाशीय अपक्रिया, दूसरा अप्रकाशीय अपक्रिया। चलिए अब इन दोनों को जल्दी से समझ लेते हैं। तो पहली है प्रकाशीय अपक्रिया। प्रकाशीय अपक्रिया का अध्ययन सर्वप्रथम हिल नामक वैज्ञानिक ने किया था, इसीलिए इसे हिल अभिक्रिया के नाम से भी जाना जाता है। प्रकाशीय अभिक्रिया प्रकाश की उपस्थिति में हरित लवक के ग्रेनम में होती है। प्रकाशीय अपक्रिया में प्रकाश ऊर्जा का रूपांतरण रासायनिक ऊर्जा में होता है। यह ऊर्जा एटीपी के रूप में संचित होती है। इस क्रिया को ही फोटोफॉस्फोरिलेशन कहते हैं। यह निम्न चरणों में पूरी होती है। इसके सभी चरणों को मैंने रिएक्शन के रूप में आपके सामने लिखा हुआ है। अब इन सभी रिएक्शन को समझा देता हूं। तो पहली वाली रिएक्शन को पहले समझ लेते हैं। एक एक करके सभी रिएक्शन को समझा देता हूं। पहले वाले में प्रकाश अपक्रिया में ऊर्जान्वित पर्णहरिम के कारण जल हाइड्रोजन आयन तथा हाइड्रोक्सिल आयन अर्थात H प्लस और OH माइनस आयनों में टूट जाता है। इस क्रिया को ही प्रकाशिक अपघटन कहा जाता है। और दूसरी जो क्रिया है, इसमें जल अपघटन से मुक्त हाइड्रोजन आयन या H प्लस आयन हाइड्रोजन ग्राही NADP द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है। हाइड्रोजन ग्राही NADP H प्लस आयन को ग्रहण करके NADP H2 में अपचयित हो जाता है। यह एक अपचायक की तरह कार्य करता है। आपको बता दें कि ये जो NADPH2 है, इसका प्रयोग अप्रकाशिक अपक्रिया में होता है। इसमें ऊर्जान्वित पर्णहरिम से मुक्त ऊर्जा इलेक्ट्रॉन प्रयुक्त किए जाते हैं, प्रयुक्त होते हैं। अब तीसरी रिएक्शन को समझ लेते हैं। जल अपघटन से बने हाइड्रोक्सिल आयन यानी OH माइनस आयन यानी OH माइनस आयन जो होते हैं, ये परस्पर क्रिया करके जल तथा O2 बनाते हैं। इस क्रिया में मुक्त इलेक्ट्रॉन ऊर्जान्वित पर्णहरिम अणु को उसकी मूल दशा में वापस ले जाते हैं। इसी के लिए ये रिएक्शन लिखी हुई है। प्रकाश अपक्रिया में प्रकाश ऊर्जा का रूपांतरण रासायनिक ऊर्जा में हो जाता है। अभी मैंने आपको बताया था, यह ऊर्जा एटीपी के रूप में संचित होती है और एटीपी के निर्माण को ही अभी मैंने आपको बताया था कि फास्फोरिलेशन या फोटो फास्फोरिलेशन कहा जाता है। ऑक्सीकरण के फलस्वरूप मुक्त इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के समय मुक्त ऊर्जा एटीपी में संचित होती है। इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण चक्रीय तथा अचक्रीय प्रकार से होता है। तो इस प्रकार से टोटल अगर इस सभी रिएक्शन को जोड़ दिया जाए तो प्रकाशीय अभिक्रिया का सारांश आपके सामने जो मैंने लिखा हुआ है रिएक्शन ये हो जाएगा। यानी प्रत्येक चक्रीय स्थानांतरण में दो एटीपी तथा अचक्रीय स्थानांतरण में एक एटीपी तथा दो NADPH2 की प्राप्ति होती है। इस प्रकार से प्रकाशीय अभिक्रिया की समाप्ति तक 18 एटीपी तथा 12 NADPH2 अणु बनते हैं। यही अप्रकाशिक अपक्रिया में काम आते हैं। अब चलते हैं दूसरी अप्रकाशीय अपक्रिया पर, या इसे कैल्विन चक्र भी कहा जाता है या dark reaction भी कहते हैं। तो इस अपक्रिया में प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। इस अपक्रिया की खोज करने वाले वैज्ञानिक ब्लैकमैन थे। उन्हीं के नाम के आधार पर इस अपक्रिया को ब्लैकमैन अपक्रिया भी कहा जाता है। यह अपक्रिया हरित लवक के स्ट्रोमा में होती है। इस अपक्रिया के अंतर्गत भी निम्नलिखित चरण होते हैं या निम्नलिखित पदों में यह अपक्रिया पूर्ण होती है। पहली, दूसरी और तीसरी रिएक्शन मैंने लिख रखी है आपके सामने। इन रिएक्शंस के अंतर्गत यह अपक्रिया पूरी होगी। तो पहले एक एक करके इन तीनों रिएक्शन को आपको समझा देते हैं, जिसमें से पहले में CO2 रंध्रों से प्रवेश करके कोशिका में उपस्थित रिबोलोज बाइफॉस्फेट से क्रिया करके फास्फोग्लिसरिक अम्ल के दो अणु बनाता है। फिर दूसरी रिएक्शन में फास्फोग्लिसरिक अम्ल जो होता है यानी पीजीए जो होता है NADPH2 H2 तथा एटीपी से क्रिया करके फास्फोग्लिसरल्डिहाइड में अवकृत हो जाता है, अर्थात पीजीएएल में अवकृत हो जाता है। कुछ पीजीएएल अणु कोशिका में उपस्थित फास्फेट मूलक को ग्रहण कर पुनः रिबुलोज बाइफॉस्फेट में बदल जाते हैं, अर्थात आरयूबीपी में बदल जाते हैं। और जो तीसरी रिएक्शन लिखी हुई है इसको समझ लेते हैं। शेष पीजीएएल जो बचते हैं अणु अनेक परिवर्तनों के फलस्वरूप पहले फ्रक्टोज डाइफॉस्फेट बनाते हैं, फिर शर्करा में बदल जाते हैं। इस प्रकार से ये तीनों रिएक्शन को मैंने आपको समझा दिया है। अब अप्रकाशिक क्रियाओं का जो ये तीनों रिएक्शन का सारांश होगा, ये आपके सामने रिएक्शन लिखी हुई है, इस समीकरण को पूर्ण कर लेगा ये। यदि प्रकाशिक अपक्रिया के सारांश को तथा अप्रकाशिक अपक्रिया के सारांश को आपस में जोड़ दिया जाए तो प्रकाश संश्लेषण की जो रिएक्शन है मैंने शुरू में आपको बताई थी वो पूरी हो जाती है। यानी six C O two plus twelve H two O is equal to प्रकाश और पर्णहरिम की उपस्थिति में C six H twelve O six plus six O two plus six H two O बन जाएगा, यानी कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज का निर्माण हो जाएगा। तो इस प्रकार से प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा और प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि अर्थात mechanism of photosynthesis के बारे में मैंने आपको बताया। चलिए अब प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में समझ लेते हैं, अर्थात factor affecting photosynthesis के बारे में बता देते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया को प्रभावित करने वाले कारकों को दो समूहों में बांटा गया है। पहला बाह्य कारक या एक्सटर्नल फैक्टर, दूसरा आंतरिक कारक या इंटरनल फैक्टर्स। तो सबसे पहले एक्सटर्नल फैक्टर या बाह्य कारक को बता देता हूं। इसके अंतर्गत प्रकाश, ताप, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, खनिज तथा ऑक्सीजन आदि आते हैं। चलिए अब इनको एक एक करके सभी को समझा देते हैं। तो पहला है प्रकाश। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए प्रकाश एक महत्वपूर्ण कारक होता है। लाल और नीले रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक होती है। इंफ्रारेड प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की दर कम हो जाती है, जिसे रेड ड्रॉप कहा जाता है। हरे प्रकाश की किरणों में इस क्रिया की दर सबसे कम होती है। प्रकाश तीव्रता बढ़ाते रहने से एक निश्चित सीमा तक प्रकाश संश्लेषण की दर बढ़ती रहती है। अधिक समय तक तीव्र प्रकाश मिलते रहने से प्रकाश संश्लेषण की दर कम होने लगती है, जिसे या इस प्रभाव को ही सोलराइजेशन कहा जाता है। अब दूसरे पर आते हैं ताप, टेम्परेचर पर। तो विभिन्न जातियों के पौधों के लिए प्रकाश संश्लेषण प्रारंभ करने के लिए तापमान भिन्न भिन्न होता है। ठंडी जलवायु में प्रकाश संश्लेषण 3.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रारंभ हो जाता है, लेकिन गर्म जलवायु में पौधे 5 डिग्री सेंटीग्रेड से कम ताप पर प्रकाश संश्लेषण नहीं कर पाते हैं। सामान्यतः 10 डिग्री से लेकर 35 डिग्री सेंटीग्रेड ताप प्रकाश संश्लेषण के लिए उपयुक्त माना जाता है। प्रत्येक 10 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर वृद्धि पर प्रकाश संश्लेषण क्रिया दुगुनी हो जाती है, अर्थात 10 डिग्री सेंटीग्रेड ताप वृद्धि होने पर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दुगुनी हो जाती है। 40 डिग्री सेंटीग्रेड ताप से अधिक ताप पर क्रिया की दर प्रारंभ में बढ़ जाती है, लेकिन फिर धीरे धीरे क्या होता है कि कम होने लगती है। आते हैं अब अगले कार्बन डाइऑक्साइड पर या CO2 पर। यह प्रकाश संश्लेषण के लिए कच्चा पदार्थ होता है या रॉ मटेरियल होता है। वायुमंडल में लगभग 0.03 प्रतिशत CO2 होती है। CO2 प्रायः सीमा कारक या लिमिटिंग फैक्टर बनी रहती है। CO2 की मात्रा 30 गुनी तक बढ़ाने से क्रिया की दर बढ़ती जाती है, यानी अगर 30 गुना इसकी बढ़ा दी जाए CO2 की मात्रा को तो जो प्रकाश संश्लेषण की दर है वो बढ़ती जाती है, लेकिन इससे अधिक CO2 की सांद्रता क्रिया की दर पर विषैला प्रभाव डालती है। अगला है जल या वाटर। यह प्रकाश संश्लेषण में प्रयुक्त होने वाला कच्चा माल होता है या रॉ मटेरियल होता है। पौधा अवशोषित जल का कुल एक प्रतिशत प्रकाश संश्लेषण में काम लाता है। जल की कमी यानी जल की कमी क्रिया पर अप्रत्यक्ष प्रभाव डालती है। अगला है ऑक्सीजन। तो यह प्रकाश संश्लेषण को अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है, यानी O2 की अधिक सांद्रता क्रिया पर विपरीत प्रभाव डालती है। और लास्ट है खनिज। तो इसमें जो होता है Fe और Mg पर्णहरिम संश्लेषण के लिए आवश्यक होते हैं। इसकी कमी से पौधों में क्लोरोसिस हो जाती है। यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया की दर को भी प्रभावित करती है। चलिए अब आते हैं प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले आंतरिक कारक या इंटरनल फैक्टर्स पर। इसके अंतर्गत पर्णहरिम और पत्ती की संरचना मुख्य रूप से आते हैं। तो पर्णहरिम को अगर देखा जाए या क्लोरोफिल को देखा जाए तो यह प्रकाश संश्लेषण के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। इसकी मात्रा क्रिया की दर को प्रभावित करती है। पर्णहरिम रहित पौधों में प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा और जिनमें पर्णहरिम अच्छी तरह से होगा, पूर्ण रूपेण होगा, उसमें प्रकाश संश्लेषण पूर्ण तरह से होगा। फिर है पत्ती की संरचना। तो इसके अंतर्गत निम्नलिखित प्रकाश संश्लेषण क्रिया को प्रभावित करने वाले कारक आते हैं, अर्थात पत्ती की संरचना में उपचर्म की मोटाई कितनी है, थिकनेस ऑफ क्यूटिकल यानी रंध्रों की संख्या कितनी है या नंबर ऑफ स्टोमेटा कितने हैं इसमें, बाह्य त्वचीय रोमों की उपस्थिति है कि नहीं है, कोशिकाओं में संचित खाद्य पदार्थों की मात्रा कितनी है, पर्ण मध्योतक कोशिकाओं की संरचना आदि, इन सभी पर पत्ती की संरचना में जो प्रकाश संश्लेषण होता है ये सारी चीजें इस पर निर्भर करती हैं। तो इस प्रकार से आज मैंने आपको प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा, प्रकाश संश्लेषण की क्रियाविधि तथा प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारकों को बताया। आशा है मेरे द्वारा बताए गए सभी तथ्य आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।